हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा 2020। आज हम इस वीडियो में आज के सब्जेक्ट वाइज होमवर्क का टॉपिक देखने वाले हैं। सब्जेक्ट वाइज महत्वपूर्ण टॉपिक मैं बताने वाला हूं, उसको अच्छे से आपको पढ़ लेना है। अगर पढ़े हुए हैं तो अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा। जो भी टॉपिक है ये लूसेंट से दिया जा रहा है। आपका क्या टारगेट रहना चाहिए, कभी भी 80 प्लस क्वेश्चन करने का टारगेट रहना चाहिए, और अगर टारगेट बड़ा है तो रणनीति भी बहुत अच्छा होना चाहिए तैयारी करने का। तो चलिए आज के होमवर्क में क्या पढ़ना है ये हम आज बात करते हैं। बहुत लोग ये पूछ रहे थे कि सर ये बताइए कि ये कब तक चलेगा। देखिए इस महीने के लास्ट तक हम आपको छोड़ देंगे ये टॉपिक देना, मीन्स कि आपको 30 तारीख तक आपका ख़त्म हो जाएगा पूरा का पूरा सिलेबस। अभी 50% सिलेबस आपका ख़त्म हो चुका है, 50% बचा हुआ है। आप लोगों को लग नहीं रहा होगा, लेकिन आप टॉपिक, सभी टॉपिक एक जगह लिखिए और उसे क्वेश्चन से देखिए रिलेट कर कर, तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ से कितने क्वेश्चन आते हैं। ठीक, अब यहाँ पर हम बात करते हैं इतिहास वाले सेक्शन में। इतिहास वाले सेक्शन में आपको प्राचीन खत्म हो चुका है, आपको मध्यकालीन स्टार्ट हो रहा है, तो मध्यकालीन में भी जो जरूरी है वही पढ़ना है। कम समय में ज़्यादा रिवीजन करने के इच्छुक रखिए। अब यहाँ पर देखिए सल्तनत काल, सल्तनत काल में दिल्ली सल्तनत या सल्तनत काल भी इसे बोला जाता है, जो कि 1206 से लगाकर आपको 1526 तक पढ़िएगा। ये आपको अलग-अलग जो आए थे राजवंश उनके बारे में पढ़ लीजिएगा। ये दे देता है अवरोही क्रम इसकी आपको बढ़ते क्रम या अवरोही क्रम में सजाने के लिए ऐसे दे देता है कि सबसे पहले कौन आए, फिर उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, जैसे सबसे पहले गुलाम वंश और लास्ट में जो आपको लोधी वंश, लो, लोधी वंश होता है, वैसे कर कर दे देगा। तो ये आपको दिल्ली सल्तनत पढ़ लेना है। और यहाँ पर कुछ विभाग की स्थापना किया गया था, कौन शासक द्वारा कौन कौन विभाग की स्थापना किया गया था वो जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि पक्का वहाँ से एक क्वेश्चन बनता है। जो नया विभाग का स्थापना किया था किसके द्वारा किया गया था और किस विभाग का किया गया था, ये देख लीजिएगा। ठीक, अब भूगोल में हम देखेंगे, भूगोल में क्या है, भारत के कृषि और सिंचाई देखना है आपको। क्या देखना है, भारत के कृषि और सिंचाई। ठीक, ये आपको देख लेना है। कृषि देख लीजिएगा, आधे घंटे का चैप्टर है, और सिंचाई भी 15 से 20 मिनट का चैप्टर है, लूसेंट में अच्छे से आप देख लीजिएगा। ठीक, संविधान में क्या देखना है, संविधान में देखना है आपको राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति। क्या देखना है, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों देखना है आपको। राष्ट्रपति में एक घंटा लग सकता है, आप अगर शुरू में देखने की कोशिश कीजिएगा, मीन्स फर्स्ट टाइम देखिएगा। अगर रिवीजन कर रहे हैं तो 10 से 15 मिनट में इसे भी खत्म कर सकते हैं। उपराष्ट्रपति भी आपको देख लीजिएगा, दोनों एक साथ पढ़िएगा तो समझ में आ जाएगा, इसलिए दोनों को एक साथ रखा गया है। और यहाँ से पक्का क्वेश्चन आता है संविधान में, ये भी याद रखिएगा। तो ये उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति दोनों पढ़ लीजिएगा संविधान में। अर्थव्यवस्था में क्या पढ़ना है, अर्थव्यवस्था में आपको कृषि और प्रमुख कृषि क्रांति पढ़ना है। देखिए भूगोल में भी कृषि आता है और अर्थव्यवस्था में भी कृषि का चैप्टर है। ठीक, तो ये कृषि और प्रमुख जो कृषि क्रांति हुए हैं, जैसे हरित क्रांति हुआ है, अलग-अलग जो क्रांति हुए हैं वो सब पढ़ लेना है। बाकी मैं अलग क्रांति वाला वीडियो एक छोटा सा लाऊंगा 5 मिनट का, जिसमें ये बताऊंगा यहाँ से क्वेश्चन बनता है, तो ये जरूर कर लीजिएगा। फिर विविध में क्या देखना है, मिसलिनियस में महत्वपूर्ण राष्ट्रीय दिवस देख लीजिएगा, महत्वपूर्ण राष्ट्रीय दिवस देख लीजिएगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और एक बात, अगर आपके पास लूसेंट का पुराना बुक है तो लूसेंट का नया बुक आ गया है, 2020 का एडिशन आ चुका है। ठीक है, और बुक दो हज़ार बीस, जो 2020 का जो एडिशन है उसे आप बुक को खरीद सकते हैं, अच्छे से मार्केट से जाकर खरीद सकते हैं। नया एडिशन में यह फ़ायदा होता है कि कुछ बदलाव किया जाता है, कुछ बदलाव जो किया जाता है उसको आपको पता चल जाता है। ठीक, तो ये अगर नहीं होगा आपके पास सब्जेक्टिव बुक तो इसलिए हम बोल रहे हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है सब लोग नया बुक खरीदें, लेकिन मैं आपको जानकारी के लिए बता दे रहा हूँ कि नया एडिशन 2020 वाला आ चुका है।
अब यहाँ पर देखिए मुख्य परीक्षा में भौतिक विज्ञान से क्या चाहिए, भौतिक विज्ञान से देखिए यहाँ पर विद्युत, विद्युत में आपको क्या पढ़ना है, दो प्रकार के हो जाते हैं, एक आपको स्थिर विद्युत और एक विद्युत धारा, दोनों आपको लूसेंट से ही आप खत्म कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ से आप पढ़ लीजिएगा विद्युत के बारे में। फिजिक्स आपका फिफ्टी परसेंट खत्म हो चुका है, ठीक। रसायन विज्ञान देखिए, रसायन विज्ञान में क्या पढ़ना है, अम्ल भस्म और लवण, अम्ल भस्म, भस्म और लवण आपको पढ़ना है और इसका पीएच स्केल पर मान कैसे आपको पता चलता है, ये सब आप पढ़ लीजिएगा, ठीक। लिटमस पेपर पर कैसा ये प्रयोग होता है, ये सब पढ़ लीजिएगा अम्ल भस्म और लवण के बारे में, ठीक। फिर आपको जीव विज्ञान में क्या पढ़ना है, अनुवांशिकी और जैव विकास, अनुवांशिकी जेनेटिक्स के बारे में पढ़ लीजिएगा, जैव विकास के बारे में पढ़ लीजिएगा, ये आपको खत्म कर लेना है जीव विज्ञान में। गणित और रीजनिंग, देखिए रीजनिंग का चैप्टर आज मैं नहीं लिया हूँ क्योंकि काफ़ी ये थोड़ा लंबा आपको होमवर्क में दे रहा हूँ, तो इसे अच्छे से आप करिएगा। इसमें आप पाइप और टंकी का प्रश्न देख लीजिएगा, पाइप और टंकी का प्रश्न, और आपको कर्म जो टाइम और मिस की आपको वर्क होता है दोनों का सेम ही होता है, मिस की काम और समय और पाइप और टंकी दोनों का सेम ही तरीका से क्वेश्चन बनाने का तरीका होता है, ठीक। तो यहाँ पाइप और टंकी का प्रश्न देख लीजिएगा। करेंट अफेयर में आपके पास 10 से 15 मिनट निकाल कर बस ये देख लीजिएगा कि अभी प्रमुख प्रमुख राज्यों के राज जो मुख्यमंत्री हैं वो कौन है, ये जरूर देख लीजिएगा। जो नए बने हैं वो भी देख लीजिएगा। तो प्रमुख राज्यों के मुख्यमंत्री आप जरूर देख लीजिएगा, जो राज्य न्यूज़ में भी है वहाँ भी देख लीजिएगा, ठीक। तो ये आपको बहुत अच्छे से 15 से 20 मिनट में देख सकते हैं। तो ये आज का होमवर्क हुआ, इसका टेस्ट में मैं जल्दी लाऊंगा, तो इसे जितना जल्दी हो सके आप कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक। हो सकता है कल सुबह इसका टेस्ट मैं ले लूँ, तो आपके पास 24 घंटा अभी समय है करने के लिए, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और बात रहा कि जो आपको टेस्ट लगाना है मुख्य परीक्षा के लिए, तो आज से एक मुख्य परीक्षा का टेस्ट हो सके तो अपलोड होगा। ये ऐप्स आप डाउनलोड कर लीजिए एग्जाम टुडे का, यहाँ पर 4 मुख्य परीक्षा का टेस्ट अपलोड हो चुका है, वहाँ पर आप मुख्य परीक्षा का टेस्ट लगाइए और अपना रैंक देखिए, ठीक। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो लिंक भी मैं नीचे दे दूंगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ से आप एग्जाम टुडे कर कर दब आप गूगल प्ले स्टोर पर डालिएगा तो ये वाला देखिए, ये वाला जो है ना, ये वाला यहाँ पर नीचे जो मैं आपको घिराउंदा कर रहा हूँ, ये वाला इसको देख लीजिए, हज़ार लोगों से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। ये आप डाउनलोड कर लीजिए और मुख्य परीक्षा की तैयारी में लग जाइए। यहाँ प्रीलिम्स परीक्षा के लिए भी आपको 10 सेट डाल दिया गया है, प्रीलिम्स परीक्षा का 10 सेट डाल दिया है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको एकदम एग्जाम पैटर्न पर है, प्रीवियस ईयर का भी क्वेश्चन डाला हुआ है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। 2 स्टार लगाना ही लगाना है इस बार अपने कंधे पर, पूरे अच्छे तरीके से तैयारी में लग जाइए। कंपटीशन इस बार ईजी है, अगले बार और भी हार्ड कंपटीशन होने वाला है, ठीक। तो इस बार ही आपको अच्छे से जॉब में लग जाना है और अपना सेवा देने लगना है, ठीक। पहले तो राजगीर में ट्रेनिंग होगा, वो अलग बात है, अलग वीडियो में हम बात कर सकते हैं उस बारे में, ठीक। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी मन में डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और ये ऐप्स जरूर आपके पास रहना चाहिए, बिहार के हर एग्जाम के बारे में इस पर आपको अपडेट किया जाएगा, ठीक। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।